हेलो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों को स्टेंडर्ड वायर गेज के वारे में बताऊंगा दोस्तों जैसा कि आप देख रहें ये हैं आपका स्टेंडर्ड वायर गेज दोस्तों ये बना होता है हमारा हार्ड इस्टील का और इसका इसमें जो खांचे कटे होते हैं जीरो से चैंडर वायर गेज से जो question पूंचा जाता है, दोस्तों वो इस तरह से पूंचा जाता है, कि इसका जो number बढ़ने पर जो है, इसका size घटता है या बढ़ता है, तो number बढ़ने पर इसका size घटता है, और number घटने पर जो होता है, इसका size बढ़ता है, जैसे कि आप देख रहे हो कि एक नंबर का जो साइज होता है वो सबसे बड़ा होता है और 36 नंबर का जो साइज है वो सबसे छोटा होता है तो इस तरह से कोशन पूशे जाते हैं यह आप याद रखे इसी तरह के जानकारी के लिए हमारे mkytechnicalistd channel को सब्सक्राइब